नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे मकान मालिक और किराएदार के मध्य संवाद। इससे संबंधित प्रश्न मध्य प्रदेश की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में तथा सीबीएसई की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। इसलिए आपको ये वीडियो ध्यानपूर्वक देखना चाहिए, जिससे आपको पूरे में से पूरे अंक प्राप्त हों। दोस्तों, संवाद को हम डायलॉग भी कहते हैं दोस्तों, ठीक है ना। मकान मालिक किराएदार से, यानी कि मकान मालिक किराएदार से कहता है, अरे शर्मा जी, आपका महीना पूरा हो चुका है, हमारे मकान का किराया तो दे दीजिए। यानी कि किराएदार मतलब मकान मालिक किराएदार से कहते हैं कि शर्मा जी, आपका महीना पूरा हो चुका है, अब तो हमारा किराया दे दीजिए। किराएदार याचक स्वर में, यानी कि विनती के स्वर में कहता है किराएदार, श्रीमान से एक विनती थी, यानी कि थोड़ी दबी दबी आवाज में कहता है श्रीमान से एक विनती थी। मकान मालिक, क्या? किराएदार थोड़ा सा संकोचवश, यानी थोड़ा सा संकोचवश कहूं या ना कहूं, इस प्रकार हाव भाव रहते हैं उसके। श्रीमान, एक तरफ तो पूरे देश में लॉकडाउन लगा हुआ है, महंगाई भी चरम सीमा पर है, बेरोजगार भी हो गए हैं, और ऐसे में ये महामारी, उफ। मकान मालिक, साफ साफ कहिए शर्मा जी, यानी कि मकान मालिक कहते हैं साफ साफ कहिए शर्मा जी, क्या कहना चाहते हैं। किराएदार, बस यही विनती है, थोड़ा किराया कम करने की कृपा करें। मकान मालिक थोड़ा विचार करके, यानी कि मकान मालिक विचार करके कहते हैं, मित्र, तुमने आज मुझे एक गंभीर समस्या से अवगत कराया है। अब जब तक देश में हालात सुधर नहीं जाते, मैं तुमसे किराया नहीं लूंगा। ठीक है ना। ऐसी बात सुनकर किराएदार और मकान मालिक दोनों के चेहरे पर अविरल मुस्कान आ जाती है। दोस्तों दोस्तों ये जो संवाद मैंने लिखा है, अगर इस प्रकार मकान मालिक और किराएदार हो जाते हैं, ठीक है ना, दोनों के हृदय में अगर इतना प्रेम आ जाता है तो ऐसा लगेगा जैसे हमारे देश में गांधीवाद फिर से आ गया है। धन्यवाद दोस्तों।